Guys सबसे पहले शुरुआत होती है इस मनी प्लांट से, जो कि मेरे अगला है गाइस ये है एरिका पाम। अरे गाइस कितना अच्छा हो गया। Hello guys welcome back to my YouTube channel. आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। सो, मेरी मॉर्निंग की शुरुआत हो चुकी है अभी छः बजे से। अभी मैं क्या शूट करूँगा मुझे भी नहीं पता, क्योंकि अभी करने के लिए कुछ है तो नहीं। चलो पर आप व्लॉग में बने रहें, जो भी मैं शूट करूँगा आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो आप बने रहें मेरे साथ व्लॉग में और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हेलो गाइस, तो जैसा मैंने आपको पिछले वीडियो में बोला था कि एक व्लॉग में आपको अपने पेड़ पौधे जो मैंने लगाए उनका लेके आऊँगा, तो आज मैं उसी का ही व्लॉग बना रहा हूँ। तो मैं आज आपको दिखाता हूँ जो भी मैंने पेड़ पौधे लगा रखे हैं, तो मैं आज उनको शूट करके आपको दिखाऊंगा जो भी मैंने लगा रखे हैं। तो देखते रहे मेरे व्लॉग को। आज सबसे पहले शुरुआत होती है इस मनी प्लांट से, जो कि मेरे रूम में ही ये मैंने लगाया हुआ है। ये देखिए इस पॉट में मैंने लगा रखा है ये। और इसी के साथ है ये बैम्बू प्लांट जो मैंने अभी लगा रखा है पॉट में ही, ये भी मेरे रूम में ही लगा हुआ है। देखिए गाइस, देखिए। और अगला है ये, ये तो आर्टिफिशियल है, ये असली नहीं है। और अगला प्लांट जो मेरे रूम में लगा है ये है ये वाला, ये है स्नेक प्लांट। ये तो मैंने अभी शायद हाँ एक हफ्ते पहले ही लगाया है, इसे तो अभी एक हफ्ता ही हुआ है लगाए हुए। छोटा सा पौधा देखिए, पर थोड़े दिन में बढ़ जाएगा। ये वाला मनी प्लांट ये भी काफ़ी बड़ा हो चुका है, देखिए। अगला है गाइस ये है एरिका पाम और ये बहुत ही अच्छा एयर प्योरीफाइंग प्लांट है। इसको भी शायद मैंने एक साल पहले लगाया था। ये वाला पता नहीं कौन सा है, ये भी पता नहीं कौन सा है, ये पता नहीं कौन सा। ये भी बड़ा अच्छा फूल वाला है, इसके ऐसे टहनी तोड़ के भी लग जाता है ये वाला, बहुत अच्छा प्लांट है ये भी। ये तो वही वाला, ये भी सेम वही वाला। और गाइस ये है ग्रीन टी का प्लांट। देखिए गाइस कितना अच्छा हो गया, पहले ही सूख चुका था थोड़ा थोड़ा, पर अब देखिए काफ़ी इसमें अलग अलग टहनियाँ आ गई, अच्छा हो गया अब तो हरा भरा। थोड़ा सा पत्तियाँ तोड़ के अगर हम इसमें पानी में उसकी बॉयल कर ले तो इतनी अच्छी इसकी चाय बन जाती है ग्रीन टी। ये देखिए गाइस ग्रीन टी का प्लांट। और ये फिर से एरिका पाम, ये थोड़ा छोटा सा है, सबसे अच्छा एयर प्योरीफाइंग प्लांट है। और सामने है वो है तुलसी का प्लांट। ये देखिए थोड़ा सूख गया अब तो इसमें, पर थोड़ा पत्ते आ रहे हैं थोड़े दूसरे। ये है अनार का पौधा और इसमें काफ़ी सारे शायद लग रहे हैं अभी। ये देखिए फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है। छोटा सा पौधा है पर इसमें काफ़ी सारे फ्लावर्स लग रहे हैं, अच्छे लग जाएंगे इसमें इसमें। और इसी के साथ ही नीचे है मेरा यह है एलोवेरा, जो कि मैंने यहाँ पे लगा रखा है, यह एलोवेरा।
और ये है छोटा सा प्लांट, ये फिर से वही ग्रीन टी जो मैंने नीचे लगाई थी। और ये है बैंगन का पौधा, ये देखिए गाइस, ये है बैंगन का और ये ग्रीन टी। ये देखिए गाइस, ये भी अनार ही है, अनार तो नहीं, अनार की फैमिली का है। हमारी लैंग्वेज में तो इसको दारू बोलते हैं। इससे अनारदाना बनता है। देखिए ये है पेड़ और कितने ही सारे लगे इसमें। देखिए फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रखी है, कितने कितने चार चार पाँच पाँच एक साथ लगे हुए फ्लावर। देखो बहुत ज़्यादा लगेंगे इसमें भी गाइस, ऊपर तक है देखो। देखिए अब मिलते हैं हम, ये है पुदीने का प्लांट, ये है मिंट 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 मिंट। देखिए गाइस पुदीना कितना अच्छा हो रखा है। और इसी के साथ में है ये नींबू का पौधा, इसकी थोड़ी सफाई करने के लिए हो रखी है यहाँ पे, घास वगैरह हटा दो पत्ते। देखिए गाइस कितना अच्छा हो रहा है। और साथ में तुलसी लगी है बहुत सारी। ये next but not the least, ये है मेरा ऑरेंज का प्लांट। इस साइड में मैंने थोड़े डंडे वगैरह इसके ऐसे प्रोटेक्शन के लिए लगा रखे हैं। देखिए इसमें नए पत्ते आ रहे हैं छोटे छोटे से। देखिए ये है ऑरेंज संतरे का पौधा। Next we will move towards this one. Guys आप बताइए, देखिए किस चीज़ का आपको लग रहा है पौधा। तो ये वाला पेड़ है जी अमरूद का पेड़। ये देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है। एक और भी है, मैं दिखाता हूँ, थोड़ा इससे बड़ा हुआ बड़ा है। देखिए ये है अमरूद का पेड़। दो पेड़ लगा रखे मैंने, एक वहाँ पे एक वहाँ पे। ये देखिए इसमें पता नहीं लग रहे हैं कि पत्ते शायद नहीं, शायद पत्ते आ रहे हैं, अभी कहाँ लगेंगे। गाइस ये नेक्स्ट है, ये है बेलपत्र का प्लांट। ये देखिए अभी इसकी सफाई करने के लिए हो गया, बहुत घास उग रहा है इसके साइड साइड में, बट ये है बेलपत्र का प्लांट। अभी ओले पड़े थे उसकी वजह से देखिए इसके पत्ते थोड़े ख़राब हो गए हैं, पीला जैसा हो गया, थोड़ा ख़राब सा हो गया है, ओले की वजह से हो रहा है, पर चलो ठीक हो जाएगा अभी। गाइस ये भी बेलपत्र का ही है, पर इसके सारे पत्ते झड़ चुके हैं। अभी नए पत्ते आ रहे हैं छोटे नीचे, अगर आपको दिखाई दे रहे हो शायद, तो नए पत्ते आ रहे हैं इसमें भी। ये है जामुन का पेड़, अभी छोटा है, ये देखिए इतना सा अभी तो। इसकी भी साफ सफाई करने को अभी रहे, बहुत घास हो गया देखिए। और ये अगला ये भी नींबू का ही पेड़, ये भी देखिए काफ़ी छोटा था, अब तो काफ़ी बड़ा हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए बड़ा हो गया अब तो।
अभी तो लग जाएँगे शायद अगले साल तक इसमें। The next one is this ये है गुड़हल का पौधा हिबिस्कस जिसे बोलते हैं हम इंग्लिश में और गुड़हल इन हिंदी। ये देखिए इसमें एक फ्लावर लग भी गया है, खिल गया है और यहाँ फिर देखिए अभी लगेंगे और भी। ये देखिए यहाँ भी एक खिल रहा है, ये देखिए ये बहुत अच्छा प्लांट है गाइस ये, इसमें बहुत अच्छे फूल लगते हैं। पर ये क्या है अभी मेरी गाय ने इसको थोड़ा थोड़ा यहाँ से देखिए खा लिया सारा, तो अभी इतना नहीं तो इसमें काफ़ी ज़्यादा पत्ते लगे हुए थे। और व्यू देखिए गाइस कितना अच्छा व्यू आ रहा है यहाँ से, देखिए ये देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है यहाँ से। अगला है गाइस ये छोटा सा पौधा, ये है गलगल का पौधा जिसका अचार बनता है। ये है उस गलगल का पौधा, ये भी मैंने शायद अभी लगाया था, पाँच छः महीने होंगे शायद इसे लगाए हुए। हाँ, और साथ में इसके में लगा रखी है पता नहीं, हाँ शायद कद्दू, हाँ कद्दू के बीज है ये, मतलब बीज तो क्या अब तो पौधे हो गए हैं, दो लगा रखे इसी के साथ में ही। ये देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है, देखिए नज़दीक से देखिए पत्ते इसके आगे। बारिश हो रखी है ना तो इससे अच्छे होंगे सारे पौधे। ये देखिए गाइस ये अभी हर साल खुद से हो जाते हैं, इसका बीज गिरता है फिर से हो जाती है। गेंदे के फूल देखो कितने सारे खिले हुए हैं, बहुत सारे खिले हुए हैं। ये देखिए गाइस गेंदा के फूल अभी और भी लग रहे हैं, देखो इसमें भी लगेगा, आगे भी है कितने सारे और खिले भी इतने सारे। ये देखो, ये देखिए गाइस। वो गाइस आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करें। और आपको मेरे पेड़ पौधे कैसे लगाए लगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। अगर मुझे कोई और पौधे ऐड ऑन करने होंगे तो उसके लिए भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ, क्योंकि मैं नए लगा सकता हूँ। और मेरे चैनल को इसी तरह सपोर्ट करें, लाइक करें। Thank you so much for watching.